सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। 2 अप्रैल 2024 और आज है मंगलवार। मंगल को सबका मंगल हो, यही है मेरी कामना। सबसे पहले तो आज FINNIFTY की EXPIRY है, उस पर भी चर्चा करेंगे, साथ साथ nifty और bank nifty पर चर्चा। लेकिन सबसे पहले तो हम लोग यही देखेंगे कि डेटा क्या कहता है। कल का अगर कैश का डेटा देखें तो कैश का डेटा में पता चलता है कि लगभग लगभग 522 करोड़ के नेट सेल में आपके विदेशी संस्थागत निवेशक गए हैं। F I Is in 522.30 net sell and on the other hand 1208 crore, 1208 crore के नेट बाय में हैं अपने डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। अब दोस्तों इससे भी इंपॉर्टेंट ये है कि अगर हम पार्टिसिपेंट वाइज डेटा देखें तो क्लाइंट्स यानी कि रिटेल भर भर के इंडेक्स फ्यूचर्स को बाय करके गया है, स्टॉक फ्यूचर्स को भी भर भर कर लेकर गया है। और अगर डी आई आईज की बात करें तो डी आई आईज स्टॉक फ्यूचर्स में भी सेल करके गए हैं, इंडेक्स फ्यूचर्स में भी सेल करके गए हैं, पुट भी लेकर गए हैं। और अगर एफ आई आईज की बात करेंगे, पुट ये भी खरीद कर लेकर गए हैं, पुट भी इन्होंने ली है एफ आई आईज ने। इंडेक्स फ्यूचर्स में भी ये शॉर्ट हैं, हाँ स्टॉक फ्यूचर्स में ये जरूर लॉन्ग बैठे हुए हैं। प्रोज, प्रोज भी इंडेक्स फ्यूचर्स में शॉर्ट और स्टॉक फ्यूचर्स में लॉन्ग। डेटा अगर मोटा-मोटा देखूंगा तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि भाई आ, पुट लॉन्ग करके जाने वाले अगर बात करें तो pros, F I Is, D I Is सबके सब पुट तो सारों सबने ले रखी है, पुट तो सबके सब खरीद के गए हैं। इवन टू एन एक्सटेंट सिर्फ, सिर्फ क्लाइंट्स ही हैं जो पुट बाय नहीं करके गए, अदरवाइज सबने पुट तो बाय कर ही रखी है, ये डेटा बोल रहा है। पार्टिसिपेंट वाइज डेटा तो हो गया, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट डेटा होता है कि एफ आई आईज बेसिकली किस इंडेक्स में क्या करके गए हैं। तो F I Is mid cap Nifty और nifty फ्यूचर्स में, फ्यूचर्स में Nifty futures, mid cap futures, इन दोनों में नेट बाय में है, नेट बाय में है और अच्छा खासा इन्होंने बाय कर रखा है। लेकिन उसके अगेंस्ट अगर हम देखेंगे तो bank nifty में विदेशी संस्थागत निवेशक फ्यूचर्स को सेल करके गए हैं। तो ये तो हुई डेटा की बात। डेटा क्या कह रहा है? एक GAP DOWN हो सकता है, GAP DOWN हो सकता है। लेकिन अगर कोई GAP DOWN होता है तो याद रखिएगा कि कल का जो लो है, चाहे bank nifty है, चाहे वो nifty है, चाहे वो FINNIFTY है, वो लो बड़ा इंपॉर्टेंट है। यानी कि 22,427 का nifty पर लो बहुत इंपॉर्टेंट है। 22,427 के अगर हम नीचे ओपन होते हैं ध्यान दीजिएगा, अगर बाईस चार सौ सत्ताईस जो कल का लो है उसके नीचे हम ओपन होते हैं और उसको दोबारा से रीगेन करते हैं बाईस चार सौ सत्ताईस को, तो हमारे GAP DOWN थ्योरी वहाँ पे काम करेगी और उस स्थिति में हम लोग बाईस चार सौ सत्ताईस से अपसाइड के बारे में सोचना शुरू कर देंगे। लेकिन अगर बाईस चार सौ सत्ताईस से ऊपर ही हम ओपन होते हैं तो हमारे लेवल्स क्या हैं? Let us see what are the levels that we need to work upon. Twenty two five hundred thirty, twenty two five twenty nine, five thirty अब तक का ऑल टाइम हाई है जो कल ही लगा है। अब बाईस पाँच सौ तीस के ऊपर, ट्वेंटी टू फाइव थर्टी के ऊपर, twenty two five seventy two, twenty two five seventy two के ऊपर ट्वेंटी टू सिक्स जीरो थ्री तक के लेवल्स अपसाइड में देखने को प्राप्त हो सकते हैं nifty फिफ्टी में। बात कर लेते हैं डाउन साइड की, जैसा कि मैंने बात की है ट्वेंटी टू फोर ट्वेंटी सेवन कल का लो है, तो दैट इज इंपॉर्टेंट। अगर उसके नीचे हम ओपन होते हैं और उसके ऊपर जाना स्टार्ट करें तो वहाँ से एक बाय का लेवल बनता है। बट अगर हम उसके ऊपर ही ओपन होते हैं या ऊपर सस्टेन करने के बाद फिर नीचे को जाते हैं तो ट्वेंटी टू फोर ट्वेंटी सेवन के नीचे सेल के लेवल स्टार्ट हो जाएँगे ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड थ्री तक के लिए। और अगर ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड भी कट गया तो twenty two three sixty seven, three sixty eight तक के लेवल्स हमको देखने को हो सकते हैं प्राप्त। बात कर रहे थे bank nifty की। अब bank nifty कल हुआ है फोर्टी सेवन फाइव सेवेंटी एट और कल आपने देखा कि किस तरह से एक बहुत छोटी सी रेंज में रहा bank nifty. तो bank nifty की जब बात करेंगे तो अब हमारे लिए फोर्टी सेवन थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री बहुत अच्छा एक सपोर्ट रह सकता है। फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन थ्री सेवेंटी यानी कि सैंतालीस चार सौ, सैंतालीस तीन सौ सत्तर के करीब एक अच्छा सपोर्ट बनता हुआ हमको नजर आ रहा है। लेकिन अगर दोस्तों वो टूटता है तो फिर हम फोर्टी सेवन थ्री सेवेंटी थ्री के नीचे फोर्टी सेवन टू सिक्सटी फाइव के लिए या उसके भी नीचे गए तो फोर्टी सेवन वन ट्वेंटी सेवन, वन ट्वेंटी एट तक के लेवल्स को देखने में समर्थ हैं आज। But on the other hand कल का हाई फोर्टी सेवन सिक्स फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन सिक्स फोर्टी सेवन के ऊपर अगर जाते हैं तो सीधे सीधे वहाँ से लेवल हमको प्राप्त होते हैं फोर्टी सेवन सेवन नाइनटी, सेवन नाइनटी वन के लिए। उसके बाद जो लेवल्स अगले आते हैं वो आते हैं फोर्टी सेवन एट फिफ्टी थ्री, फोर्टी सेवन नाइन फिफ्टी वन। अब दोस्तों कल की जो, जो भी आपने ऊपर का एक बार को रुख देखा, कल साढ़े चार सौ पॉइंट ऊपर हमने क्लोजिंग देने में कामयाब हुए हैं। तो इसका मेन मेन जो रीजन था वो था H D F C bank. अब H D F C bank कुछ दमखम, मैं ये तो नहीं कहूंगा कि उसने पूरे का पूरा अपना जोर लगाना शुरू कर दिया, लेकिन हाँ कुछ दमखम लगाना शुरू जरूर कर दिया है। फिफ्टी डेमा से वो ऊपर कोशिश कर रहा है, हालांकि फिफ्टी डेमा के ऊपर अभी उसको हंड्रेड, टू हंड्रेड दोनों इंपॉर्टेंट जो बड़े डेमाज हैं वो भी अभी पार करने हैं, और वो जब तक पार नहीं करता तब तक हम कुछ ज़्यादा नहीं सोच रहे हैं। अब कुछ लोगों ने कहा कि साहब ये जरूर बताइएगा कि ये ऐसा जो दिख रहा है क्यों हो रहा है।
अब भाई बॉटम उसका लगा लगभग लगभग 1370 के आसपास, अभी 1470, 1471 के आसपास कल क्लोजिंग हुई है। अभी भी जब तक ये, जब तक ये 1530, 1535 के ऊपर नहीं चलेगा तब तक मैं कोई बहुत बुलिश तो H D F C bank पे नहीं सोच रहा हूं कि इंडेक्स को ये कित-, इतना सपोर्ट नहीं दे पाएगा। लेकिन अगर ये 1540 के ऊपर चलना स्टार्ट हुआ तो फिर आपको पता है बम्बैस्टिक होगा, फिर ये हमको कम से कम सौ, सवा सौ रुपए और ऊपर तक के जाने के सीधा सीधा करेगा इशारा। अब ये भी याद रखिएगा कि आज FINNIFTY की है EXPIRY, और FINNIFTY की अगर EXPIRY है तो उसमें भी H D F C bank, I C I C I bank, Kotak bank, Axis bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये जो पांचों बड़े स्टॉक्स हैं bank nifty के, इन्हीं पांचों स्टॉक्स का उसमें भी दारोमदार कितना बड़ा है, कितना दमखम है, वो आप लोगों को बिल्कुल क्लियर है। अब दोस्तों जैसा मैंने बात की है कि एक GAP DOWN हो सकता है, अब GAP DOWN हो सकता है ठीक है, लेकिन ये याद रखिएगा 21,200 के आसपास कल हम क्लोज हुए हैं FINNIFTY में, 21,198 टू बी प्रिसाइज। 21,200 पे कॉल राइटर्स भी हैं और पुट राइटर्स भी हैं। कल एंड ऑफ द डे पे 21,200 पे कॉल राइटर्स भी थे और पुट राइटर्स भी थे। अब पहले तो ये समझ लीजिए कि 21,200 का जो कॉल राइटर है वो क्या एलटीपी था, 67.75, यानी कि अगर हम इक्कीस एक सौ तीस, इक्कीस एक सौ तीस, इक्कीस एक सौ चालीस के आसपास भी ओपन होते हैं तो यहां से उसके स्टॉप लॉसेस, उनके स्टॉप लॉसेस हिट होने शुरू हो जाएंगे। अब जी माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, इक्कीस, इक्कीस दो सौ का जो है वो fifty three hundred, fifty three rupees पे है, यानी कि इक्कीस एक सौ पचास के आसपास, अगर इक्कीस एक सौ पचास के आसपास इक्कीस दो सौ का पुट राइटर, माफ कीजिएगा, ट्वेंटी वन टू हंड्रेड का जो पुट राइटर है, अगर हम लोगों ने इक्कीस एक सौ पचास के नीचे ओपनिंग देनी स्टार्ट की आज, तो यहां पर पहली बात तो जो भी पुट राइट करके गए हैं उनके स्टॉप लॉसेस हिट हो सकते हैं। उस सिनेरियो में 21,100 हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा। क्यों 21,100 कल का लो भी है, बट अगर 21,100 टूटता है तो 21,100 टूटा तो सीधा सीधा हमारे लिए रुख 21,050 का नहीं, फिर 21,000 का रुख भी आ सकता है डाउन साइड पे। वहीं अपसाइड की अगर बात करते हैं तो 21,200 का जो कॉल राइटर है उसके पास खैर बहुत दमखम रहने वाला है, ऐसा नहीं है कि वो इतनी जल्दी टूटेगा। लेकिन जब तक हम 21,200, 200, जब तक 220 25 के ऊपर ना चलना स्टार्ट करें तब तक वो खतरे में, खतरा तो खैर उसको नहीं है, मुझे लगता है कि इक्कीस दो सौ पे बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस अब बनेगा। इक्कीस दो सौ पे अब एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन सकता है, लेकिन अगर हम इक्कीस दो सौ को पार करेंगे तो हम सीधा सीधा इक्कीस दो सौ पचास पर, वहां पर भी रेजिस्टेंस है, इक्कीस तीन सौ पर भी मिलेगा हमको रेजिस्टेंस। तो अपसाइड पे बहुत कुछ बंधा हुआ है, डाउन साइड के लिए अभी रुख काफी नीचे का है। लेकिन अगर हम ओपन ही इक्कीस एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस के आसपास होते हैं तो वहां से एक अपसाइड का मूव भी देखने को हमको मिल सकता है। So 21,100 is the support that we are looking at. 21,100 अगर मान लिया हम उसके नीचे जाना स्टार्ट करते हैं और दोबारा रीगेन करते हैं 21,100 को, तो इक्कीस एक सौ से ऊपर को हम वापस आने में सक्षम हैं। याद रखिएगा कल का लो, चाहे वो bank nifty है, चाहे वो nifty है, चाहे वो FINNIFTY है, अगर हम उसके नीचे ओपन हुए पहली बात, या पहले 10 मिनट में उसके नीचे चले जाते हैं और उसको रीगेन कर लेते हैं, दोबारा रीगेन करते हैं, तो वहीं से बाइंग के लेवल्स बनते हैं। बाय ऑन डिप्स की स्थितियां बनी हुई हैं बिल्कुल nifty, BankNifty, FINNIFTY में, और अब तो मिड कैप nifty में भी मैं यही बात बोलूंगा। दोस्तों ये याद रखिएगा कि 4 अप्रैल यानी परसों से, परसों से हम लोग नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, जिसे भी ज्वाइन करना हो ज्वाइन कर सकता है। सिर्फ 3 सीट्स अब रह गई हैं, only 3 seats are left. So if there is anybody who wants to join it, he or she may register him or her today itself. आज ही उसको रजिस्टर कर लीजिएगा। 11 दिन का ये बैच होगा, रात्रि में 9:30 से 10:30 बजे बैच चलेगा और दस हज़ार रुपये इसका फीस है, जो कि आप PhonePe, Paytm या जी पे से पेमेंट कर सकते हैं। नंबर है 7834876736 और यही नंबर व्हाट्सएप का भी है। इसी नंबर पर पेमेंट करने के बाद आपको अपना screenshot व्हाट्सएप पर भेज देना है। इसकी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और pinned message of the video में भी मिल जाएगी। अगर कोई ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप व्हाट्सएप करके जानकारी भी ले सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि हम लोग SEBI registered नहीं हैं और इसीलिए जो भी यहाँ पर जो भी जितना भी कंटेंट इस वीडियो में है, जितना भी कंटेंट हमारे इस चैनल पर है, ये सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक पर्पसेस से है। इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से चर्चा करें, बात करें उससे। उम्मीद करता हूं ऑलरेडी आप इस वीडियो को लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। And my dear friends, before I say anything else, एक मैंने लास्ट में एंड स्क्रीन पे यहाँ पे एक वीडियो दे रखा है कि ZERO HERO किस तरह से की जाती है FINNIFTY की, वो जरूर देख सकते हैं, शायद उससे आपको लाभ होगा। And my dear friends, last but not the least, subscribe बिल्कुल कीजिएगा इस चैनल को अगर अभी तक आपने नहीं किया है सब्सक्राइब। शुक्रिया, नमस्कार and good luck for the day. Bye bye.